पता हैं जब बहुत जोरों की भूख लगे हो तभी हमारे सारे इंवेंशन्स लिकल करके बाहर आते हैं कुछ ऐसा ही हुआ लास्ट नाइट मेरे साथ जो बहुत तेज भूख लगे तो मैंने का चलो आज कुछ नया बनाया जाए कुछ अच्छा बनाया जाए जो अभी तक मैंने ट्राय ना किया हो फिर मैंने क्या किया था फिर फटाफट से मैंने बैटर बना लिया एक बेसन का जिसमें मैंने डाल दिया रेगुलर वही नमक मेर्च थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा आम चूर पावडर इन सब को मिला कर अच्छे से पका लिया पानी सुख गया एकड़ा एसा हो गया कि जब हम फिलिंग भरेंगे तो बिल्कुल भी उससे मतलब उसे वाटर को किसी बी तरीके से नहीं निकलेगा जैसे हमारा बेट पकाड़ा एकड़ा पिछके ना तो मैंने बस उतना ही उसको भून लिया फिर म कर दिए उसके उंदर थोड़ी म्यानी और लगा दिया अपना यह फिलग्स फिल mêmes लगा दीटो फिर मैंने एक और में आधी मुझे बहुत पसंद सब्सक्राइब मने तो ऊसके तेज रखें फिर जो आप जिस वक्त डालने जाएंगे पकोड़ा उस वक्त आज को थोड़ा सा कम कर दें जिसकी वज़े से जो आपका ब्रेट होगी ना अंदर तक पक जाएगी उसके अंदर जो भी मटीरियल होगा वो भी पक जाएगा और अच्छे से बैट पकोड़ा और बेल आइकन दवाना मत भूलिये थैंक्स फर वाचिंग से यान मैं नेक्स वीडियो तिल दन बाबाय तेक क्यार